गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ उषा दुर्वे अमरावती महाराष्ट्र से और वेलकम है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो ये Petunia के प्लांट अभी तीन चार महीने हो गए हैं, इन पर फ्लावर्स खिले थे और देखिए धीरे धीरे इन पे बर्ड्स भी बनने लगे हैं। सॉरी जो कलियों के seeds पॉड है वो भी बनने लगे हैं और इस तरह से बहुत सारे मैंने तो इसे रिमूव कर दिए थे, लेकिन अब कुछ मैं seeds बनने दे रही हूँ। और जैसे कि आपको मैं अभी दिखाऊंगी कि इनके seeds पॉड कैसे होते हैं। तो ये है पर्पल कलर का जिसे हॉलीहॉक Petunia कहते हैं। तो उसका देखिए ये seeds, यहाँ पे seeds इसके बनते हैं। तो बस आ, सब पूछते हैं कि ये तो सीजनल प्लांट है, एक बार आता है तो फिर से ख़रीदना पड़ेगा अगले साल। लेकिन अगर आप इसके seeds बचा के रखते हो तो इसे आप जून या जुलाई महीने में लगाइए और बिल्कुल इसी तरह से ढेर सारे प्लांट आप पा सकते हैं। बिल्कुल एक ये देखिए, ये अच्छे से मैच्योर्ड हुआ seeds seeds पॉड है। तो इसमें बहुत सारे seeds होते हैं जो हमें बचा कर रखने हैं अगले सीज़न के लिए। तो चलिए मैं इसे निकाल कर दिखाती हूँ और इनके seeds देखिए कितने छोटे होते हैं। बिल्कुल खसखस का जो दाना होता है, जो ग्रैन्यूल होता है, बिल्कुल उतने दाने का। तो सबसे पहले ये इस पत्ते को ऐसे चिपक से जाते हैं seeds, इसलिए आजू बाजू के जो भी उसके जो पत्ते हैं वो आप हटा दीजिए और इसे अलग से निकाल लीजिए। और अब मैं आपको इससे seeds निकाल के दिखाती हूँ कि कितने सारे seeds इसमें निकलते हैं एक ही इसमें। देखिए, और ऑनलाइन जब मैं ख़रीदने जाती हूँ तो इसके सिर्फ 10 seeds मिलते हैं कुछ नाइन्टी रुपीज़ में। जैसे मैंने seeds pot seeds and pot side है और ट्रस्ट बास्केट है, तो इसमें आ, बहुत ही बिल्कुल देखिए seeds, और आप ऐसे देखते रहते हो तो वो कभी-कभी उड़ भी जाते हैं हवा के साथ। तो इस वजह से सिर्फ 10 seeds मिलते हैं नाइन्टी रुपीज़ में। जो भी अलग-अलग कलर के होते हैं, मिक्स वाले वो लेना हमें यानी हमारे रीज़नेबल लगता है, क्योंकि उसमें भी ज़्यादा seeds नहीं होते हैं, बहुत ही कम seeds मिलते हैं। और देखिए एक ही इससे कितने सारे seeds निकलते हैं। तो ये अभी एक वैरायटी हो गई है। और जितने भी मेरे गार्डन में जितने भी Petunia के वैरायटी है, कलर्स है, तो वो सारे मैंने इकट्ठा कर लिए हैं। और कुछ यहाँ वहाँ जो seeds गिर गिर जाते हैं तो उनको मैं क्या करती हूँ, अभी ये देखिए इसमें एक प्लांट तैयार हो गया है, तो अब इसे निकाल कर एक अलग प्लांटर देती हूँ। सबसे पहले उसमें जो ग्लास हो मेरे पास है जो यूज एंड थ्रो वाले, तो उसमें मैं ये लगा देती हूँ। हमेशा मैं कोई भी छोटी जो सीडलिंग होती है वो इसी तरह के पॉट में लगाना पसंद करती हूँ। तो मेरा दो तीन बार पॉट चेंज होता है। अभी ये छोटा सा है ग्लास तो इसमें लगा दूँगी। और ये सॉइल मैंने अभी तैयार करके रखी है क्योंकि बहुत सारे काम मुझे करने हैं। तो ये देखिए इस तरह से ये मैं पौधा लगा दूँगी और इसे पानी डालकर थोड़े चार दिन इसे शेड में रखूँगी।
और उसके बाद जैसे ही यानी आठ, चार पाँच दिन तक तो इसे शेड में ही रखूँगी। उसके बाद धीरे धीरे जहाँ पर धूप आती है वहाँ पर रखूँगी और जब ये सेट हो जाएगा तब इसे पूरे धूप में रखूँगी। क्योंकि Petunia का जो पौधा है वो कभी भी छाँव में नहीं रखना है, नहीं तो सिर्फ ये ग्रोथ करता है और उसकी कलियाँ भी नहीं बनती और उसमें इतनी सारा, सारे ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावर भी नहीं आते, सिर्फ वो जो पौधा है वो आपको ग्रीन दिखाई देगा। तो देखिए इस तरह से ये पौधा मैंने लगा लिया है और ये देखिए कुछ पाँच छः दिन पहले मैंने लगाया था ये, पाँच छः सॉरी आठ दिन हो गए इसे लगाए हुए और ये पूरी धूप में है। तो इसके जो भी आपको यहाँ पे लीव्स पे देखिए थोड़ी से ऐसे दिख रहे हैं, तो उस पत्ते को निकाल लीजिए और बाद में इसे इसमें छोटे से पॉट में लगाने के बाद ये पाँच इंची पॉट है इसमें मैं लगा देती हूँ। तो ये छोटा सा है, उसके बाद मैं इसमें ये लगा दूँगी और जैसे इतना बड़ा अब ये हो गया है तो ये भी देखिए ये पाँच इंची पॉट में ही है। तो इसे मुझे लगाना तो था लेकिन बहुत दिन हो गए, वक्त नहीं मिला, इसलिए ये इसी पॉट में रह गए, ये बहुत बड़ा हो गया है। तो ये देखिए ये छोटा सा मेरा जो जिसे टोकरी कहते हैं, तो इसके लिए आपको थोड़ी सी फैली हुई जो भी गमला होता है फैला हुआ वो लेना चाहिए। तो इसके लिए मैं तो हमेशा यही यूज़ करती हूँ जो हमारे यहाँ दस दस रुपीज़ में मिल जाते हैं। और इसकी अगर डायमीटर देखेंगे तो कुछ बारह इंची होगा, दस या बारह इंची। और इसे उल्टा कीजिए, पहले हाथों से बिल्कुल दो उंगलियों में इसे पकड़ लीजिए रूट के साथ और बहुत ईजीली देखिए। मेरे लिए कोई भी प्लांट लगाना, रिपोर्ट करना ज़्यादा मुश्किल काम नहीं लगता है मुझे। तो जैसे बहुत ईजीली देखिए मेरी मिट्टी ऐसी तैयार हो चुकी है कि किसी भी प्लांट को निकालना, उसे लगाना और अच्छे से लग जाना। देखिए ये अभी बाहर निकल रहा है क्योंकि इसकी हाइट और गमले की हाइट ज़्यादा है, तो थोड़ी सी नीचे की मिट्टी मैं निकाल लेती हूँ और अब देखती हूँ इसे लगाकर ये अच्छे से फिट हो जाएगा। थोड़ा नीचे आना चाहिए, यानी जब भी आप पानी डालते हो तो वो अगर मिट्टी ऊपर तक आती है तो वो सारा पानी निकल जाता है और साथ-साथ मिट्टी भी बाहर आ जाती है, जिससे गार्डन जो है वो पूरा गंदा हो जाता है। तो मिट्टी की लेयर हमेशा थोड़ी नीचे रखिए जिसमें पानी होल्ड हो सके और अब पौधे को अच्छी तरह से पानी मिल सके। तो देखिए बहुत इजी काम है, थोड़ा सा बिना टेंशन के साथ ऐसे आ, काम कीजिए, फिर आपका गार्डन भी बिल्कुल मेरे गार्डन जैसे ही बनेगा। तो ये जो सॉइल मिक्स है उसका हमेशा का रेशो है, तो आप मेरे पुराने वीडियोस देख सकते हैं कि उसमें मैंने कैसी सॉइल मिक्स लिए हैं और वही सॉइल मिक्स मैं सभी प्लांट के लिए यूज़ करती हूँ। सिर्फ इंडोर प्लांट के लिए अलग है, बाकी जितने भी मेरे यहाँ प्लांट है उन सभी के लिए मैं एक ही सॉइल मिक्स तैयार करती हूँ।
तो अभी जितने भी पुराने जो प्लांट थे तो वो प्लांट अभी फ्लावर उनकी यानी बहुत दिनों तक यानी तीन चार महीने से लगातार कंटिन्यू इनमें फ्लावरिंग आप देख रहे हैं। तो वो वो जो पुराने प्लांट थे, वो कुछ अभी फ्लावर नहीं दे रहे, उसके पत्ते भी येलो हो गए हैं और उनकी क्या केयर करनी है ये भी आपको बताऊंगी। साथ साथ ये देखिए Petunia, ये मैंने हैंगिंग में लगाया हुआ है, लेकिन आ, मेरा क्या होता है कि आ, जितने भी मैं प्लांट लगाती हूँ हैंगिंग में तो पानी डालने के वक्त मेरा ध्यान ही नहीं रहता, वो सा, सारे प्लांट मर जाते हैं। इसलिए आपको ज़्यादातर आपको हैंगिंग नहीं दिखाई देते हैं, क्योंकि इतने सारे प्लांट हैं मेरे यहाँ और जो नीचे होते हैं वो छोटे छोटे गमले में मैं डालती हूँ, लेकिन जो हैंगिंग वाला है वही रह जाता है और हमेशा उसमें से जो प्लांट होता है वो मर जाता है। तो इसलिए ये जो सारे हैंगिंग में मैंने लगाए हैं, लेकिन फिर भी मैंने इसे नीचे ही रखा है। तो ये देखिए ये बड़ा सा पॉट है, तो इसमें मैं डबल पिटल Petunia लगाऊंगी कि उसके लिए बहुत बड़ा पॉट चाहिए। तो ये जो पहले लिया था उससे थोड़ा सा थोड़ा सा बड़ा है, थोड़ा यानी ज़्यादा ही बड़ा है। तो देखिए चलिए अब मैं डबल पेटल लगाती हूँ। ये देखिए रेड कलर का डबल पेटल Petunia जो बहुत ही खूबसूरत दिखता है। तो इसके जो लीव्स हैं यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, नहीं तो ये सारे पौधे को घेर लेते हैं और ये जो पौधा है वो धीरे धीरे मर जाता है, बिल्कुल स्पाइडर माइट के जैसे ही शायद होगी ये। तो ये जो आपको दिख रहा है इस पर कुछ लाइंस, वो लाइन बढ़ जाती है और पूरे प्लांट पर ये आ जाती है। इस वजह से ऐसे जो पत्ते होते हैं आपको उन्हें निकालते रहना चाहिए, यानी पूरा प्लांट भी अगर थोड़े से पत्ते भी बचे लेकिन फिर भी इन पत्तों को आपको हटाना होगा। देखिए दो उंगली में इनको पकड़ना है ऐसे और हिलाने के बाद ये पौधा आपका निकल जाएगा। तो देखिए कितनी अच्छे रूट की ग्रोथ हुई है और जो मैंने यहाँ पे पत्थर रखे थे वो भी निकाल लेती हूँ। और उसके बाद भी देखिए मेरे प्लांट की जो भी सॉइल मिक्स है वो कितनी यानी जिसे क्या कहते हैं भुरभुरी सी है और इस वजह से इनकी रूट की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है क्योंकि एयरेशन अच्छा रहता है और इस वजह से प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होती है। तो बिल्कुल सॉइल मिक्स आपको जैसे मैं पहले सेवन वन का रेशो लेती थी, लेकिन अब मैं टेन वन का रेशो लेती हूँ क्योंकि हमारे यहाँ धूप बहुत है और इस वजह से मैंने मिट्टी का जो थोड़ा सा ज़्यादा इसमें डाल दिया है, यानी दस पार्ट आपको मिट्टी लेनी है और बाकी वन वन पार्ट सारे जो भी यानी कोकोपीट, रेत और कंपोस्ट जो भी होता है वो। तो इस वजह से इस तरह से आपको मिट्टी बनानी है और इस मिट्टी में जितने भी फ्लावरिंग प्लांट है, परमानेंट हो या सीजनल हो, सभी प्लांट आपको लगाने हैं।
तो अभी ये जो मिट्टी है वो सारी जो गुलदाउदी मैंने निकाली थी उनकी ये मिट्टी है और इन्हें मैंने कुछ पाँच छः दिन में सिखा सुखा दिया है और सूखने के बाद देखिए फिर से रीयूज़ करने के लिए ये तैयार हो गई है। अभी इनमें मैं Petunia लगाऊंगी। तो इस तरह से ये भी प्लांट मेरा लगकर तैयार हो चुका है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। और जब ये फूल पूरा फूलों से भर जाएगा तो बस देखते ही रह जाएंगे आप। तो ऐसे बहुत सारे डबल पेटल Petunia के मेरे पास कलर हैं। तो कुछ मैंने सीड से लगाए हैं और कुछ मैं सैपलिंग लाई थी। सबसे पहले तो मैं सैपलिंग ही लाई थी, लेकिन ये जो सारे हैं ये गोविंद भाई के पास से मैंने परचेज़ किए हैं। तो अब इन्हें मैं शेड में रखूँगी एक दो दिन के लिए और इसके बाद देखिए इनमें पहले पानी डालना पड़ेगा। तो जो भी हमारा पुराना Petunia होता है, देखिए इनके येलो लीव्स हो गए हैं और इनकी जो ब्रांचेस है वो लेंकी लेंकी से दिख रहे हैं। तो सबसे पहले इन्हें जितना हो सके जो भी आपको कुछ येलो पत्ते के साथ जो ब्रांचेस दिखाई देती है वो सब आपको कट करनी है, क्योंकि अब ये फ्लावरिंग भी नहीं करेगी और इनमें ग्रोथ भी नहीं होगी। तो इस तरह से सारे इन जो भी ब्रांचेस को मैं काट दूंगी, फिर इनकी गुड़ाई करके इनको जो भी मैं ड्राई फर्टिलाइज़र देती हूँ वो सारा फर्टिलाइज़र इन्हें मैं दे दूँगी। तो इस तरह से ये भी प्लांट फिर से फ्लावरिंग के लिए तैयार हो जाता है। तो देखिए इनके सभी पत्ते मैंने निकाल लिए हैं, लेकिन कुछ पहले आ, कुछ दिनों पहले जो मैंने प्लांट ऐसे ही तैयार किया था तो उसकी आज कंडीशन क्या है वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए ये प्लांट हमारा इस तरह से आपको कट करना है और उसके बाद देखिए इसमें नई सी ग्रोथ आ गई है, लेकिन पहले जैसे फूल नहीं लगते हैं इस पर। तो ये पर्पल कलर मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और इस वजह से मैंने इसको पूरा कट दिया था। अभी इनमें नई ग्रोथ शुरू हो गई है और देखिए बीस बीस दिनों के बाद आपको खाद तो डालनी ही है, तो फिर भी ये फिर ये अच्छा ग्रोथ करेगा। तो ये भी अभी इनमें भी ब्रांचेस बन रही हैं। फिर से देखते हैं कितना बुशी होता है, क्योंकि मेरे गार्डन में जो भी छोटे छोटे प्लांट निकल रहे हैं उनसे मैं बहुत सारी कटिंग बना रही हूँ। और ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किए हुए जो सारे मेरे हिबिस्कस हैं, उन पे भी कलियाँ आई हुई हैं, बस अब फ्लावर देखना है। तो इन पे बहुत ही प्यारे अमेरिकन हिबिस्कस है ये। तो जब भी फ्लावर खिलेंगे तो मैं भी फर्स्ट टाइम ही देखूँगी। तो फ्रेंड्स आज का ये Petunia के बारे में वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.